नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। Maharashtra में जिस तरीके की अव्यवस्था है, भ्रष्टाचार है, तानाशाही चल रही है, अब उसको लेकर Raj Thackeray राज्यपाल से मिलने पहुंच गए। भगत सिंह कोश्यारी से मनसे प्रमुख Raj Thackeray ने मुलाकात की है और उन्होंने बताया कि Maharashtra में किस तरीके से भ्रष्टाचार चल रहा है, लेकिन Uddhav Thackeray कोई भी निर्णय नहीं ले पा रहे हैं। साथ में उन्होंने बताया कि सरकार किस तरीके से इस मामले में आंख बंद करके बैठी हुई है, बिजली कंपनियां किस तरीके से लोगों को बिल बढ़ा कर दे रही है, जिनका बिल पाँच हजार आता था वो आज पच्चीस हजार बिल दे रहे हैं। इसी के साथ किसानों की समस्याओं को लेकर और बाकी जो समस्याएं थी उसको लेकर भी उन्होंने राज्यपाल से मुलाकात की। इससे पहले हमने देखा BJP के नेताओं ने भी जब सरकार कोई जवाब नहीं दे रही थी, सरकार कोई फैसला नहीं ले रही है, उसको च, उसके चलते राज्यपाल से मुलाकात करने पहुंचे थे। लेकिन अब मनसे प्रमुख Raj Thackeray ने भी सरकार की उदासीनता को देखते हुए राज्यपाल से मुलाकात की है और उन्होंने कहा है कि इस तरह कराह कराकर सरकार नहीं चल सकती, जन सामान्य के सवाल बहुत हैं लेकिन सरकार से जवाब नहीं मिल पा रहा है। इसी के साथ उन्होंने बताया कि किस तरीके से बिजली कंपनियां लॉकडाउन में खूब पैसा लूट रही हैं, लेकिन सरकार इस पर चुप है, मौन है और कोई भी फैसला इस पर नहीं ले रही है। Uddhav Thackeray पर भी उन्होंने जमकर हमला बोला। लेकिन आपको बता दें कि आखिर सरकार क्यों इस मामले में चुप है, इस पर हम बाद में बात करेंगे। कुछ दिन पहले ही एक खुलासा हुआ था और बाकी अगर हम देखें Maharashtra में तो सरकार का ध्यान जो समस्याएं हैं उस पर नहीं है, जो भ्रष्टाचार चल रहा है उस पर नहीं है, बल्कि उनका जो ध्यान है वो कंगना रनावत, अर्नब गोस्वामी पर है, उन लोगों पर है जो Congress के या फिर शिवसेना के या सरकार की आलोचना करते हैं या किसी भी नेता पर सवाल खड़े करते हैं, उन पर उनका ध्यान है कि उनको किस तरीके से प्रताड़ित किया जाए, किस तरीके से परेशान किया जाए। अर्नब गोस्वामी के खिलाफ साजिशें रची जा रही हैं। इसीलिए जनता भी ये सवाल पूछ रही है कि जो Uddhav Thackeray निर्णय नहीं ले पा रहे हैं, उनका जो रिमोट है वो एक शरद पवार के और एक Sonia Gandhi के हाथों में है, इसीलिए Uddhav Thackeray फैसला नहीं ले पा रहे हैं। यही बात Raj Thackeray ने भी कही है। उन्होंने कहा कि Uddhav Thackeray निर्णय नहीं ले पा रहे हैं, बहुत सारी समस्याएं हैं, लेकिन उस पर सरकार जवाब नहीं दे रही है। राज्यपाल से मुलाकात के बाद Raj Thackeray ने पत्रकारों को ये बताया कि प्रदेश में लॉकडाउन के दौरान बिजली का बिल अंदाजे से दिया जा रहा है, लोगों को चार गुना से अधिक बिजली का बिल चुकाना पड़ रहा है, जिससे लोग परेशान हैं। इस विषय पर उन्होंने अदानी कंपनी, ऊर्जा मंत्री नितिन राउत व अन्य अधिकारियों से भी चर्चा की। सभी एक दूसरे पर जिम्मेदारी थोप रहे हैं, इसलिए इस मामले पर निर्णय नहीं हो पा रहा है। इसी के साथ Raj Thackeray ने कहा कि राज्यपाल ने उनसे कहा है कि शरद पवार से बात करें, इसलिए वो इस मुद्दे पर शरद पवार व मुख्यमंत्री से भी बात करने वाले हैं।
मनसे अध्यक्ष Raj Thackeray ने यह बताया कि राज्य सरकार किसी भी मुद्दे पर निर्णय नहीं ले पा रही है। राज्य में ग्यारहवीं प्रवेश की समस्या है, राज्य में होटल खोल दिए गए हैं लेकिन मंदिर नहीं खोले गए हैं। लोकल ट्रेन नहीं शुरू होने से लोगों की परेशानियां काफी बढ़ गई हैं। Raj Thackeray ने कहा कि सरकार को तत्काल निर्णय लेना चाहिए, सरकार को फिर विचार कर नागरिकों को बताना चाहिए कि कब से शुरू किया जाएगा जिससे लोग की प्रतीक्षा खत्म हो सके। इसी के साथ अगर हम देखें तो नितिन राउत जो ऊर्जा मंत्री हैं और ये जो मंत्रालय है वो Congress के हाथ में और इसीलिए इस पर भ्रष्टाचार है और यही बात Raj Thackeray ने भी की। उन्होंने बताया कि पिछले कुछ दिनों से हम इस संदर्भ में संबंधित विभाग के मंत्री और अधिकारियों से बातचीत कर रहे हैं। हमने कई आंदोलन भी किए, फिर भी कोई नतीजा नहीं निकला। हमें ऐसी जानकारी मिल रही है कि सरकार की बैठक हो चुकी है, सब तय हो चुका है, लेकिन शिवसेना राष्ट्रवादी में क्रेडिट वॉर को लेकर चल रहे घमासान की वजह से लोगों को राहत नहीं मिल रही है। ये विभाग Congress के पास होने की वजह से पार्टी का आपस में तालमेल नहीं बैठ रहा है, इसीलिए अगर आप इसमें दखल देकर कार्रवाई करेंगे तो बेहतर होगा। ये अपील उन्होंने राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी से की है। जिसके बाद राज्यपाल ने जवाब दिया। उन्होंने बताया कि सरकार में शरद पवार की सुनी जाती है, इसीलिए आप एक बार शरद पवार जी से बात करें। मैं सरकार को पत्र लिखूंगा, इस पर संज्ञान सरकार कितना लेगी ये नहीं कह सकता। आप अगर एक बार शरद पवार से बात करें तो शायद इसका हल निकल जाए, लेकिन फिर भी मैं संबंधित विभाग के अधिकारियों से बातचीत करूंगा। इस पर Raj Thackeray ने बताया कि वो इस बारे में शरद पवार से जरूर बात करेंगे, लेकिन राज्य के प्रमुख के रूप में वो राज्यपाल द्वारा लोगों के हित में एक कदम उठाने की अपेक्षा करते हैं। इसी के साथ मनसे महासचिव बाला नंदगवार ने कहा कि नितिन राउत कहते हैं कि अगर केंद्र सरकार दस हजार करोड़ रुपए दे दे तो हम लोग जनता को राहत दे सकते हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करें तो राज्यपाल ने इस पर क्या जवाब दिया ये भी हम आपको बताते हैं। और आखिर केंद्र सरकार से इतना पैसा क्यों मांगा जा रहा है? दस हजार करोड़ रुपए नितिन राउत केंद्र सरकार से मांग रहे हैं, लेकिन बाकी जो सरकार का खजाना है, जो जनता के टैक्स का पैसा है, वो कहाँ खर्च किया जा रहा है, इसका भी, इस पर भी हम बात करेंगे। इस पर राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने बताया कि जब ये कंपनियां खड़ी होती हैं तो केंद्र सरकार हमेशा बुनियादी ढांचे के लिए मदद करती है और मेरे अधिकार का इस्तेमाल करके सारे उचित कदम उठाऊंगा। इसी के साथ Raj Thackeray ने यह भी कहा कि दूध की वृद्धि का मुद्दा किसानों के लिए महत्वपूर्ण है। किसानों को कोरोना के कारण नुकसान उठाना पड़ा है, उन्हें राहत मिलनी चाहिए। उन्हें कोई राहत नहीं मिली है, लेकिन Maharashtra सरकार जिस तरीके से कंगना रनौत और अर्नब गोस्वामी के पीछे पड़ी हुई है और प्रदेश में भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है, वहां पर अव्यवस्था अगर देखें तो वो सबसे, अगर हम पूरे देश के प्रदेशों की तुलना करें तो सबसे बदतर दशा में Maharashtra ही है, क्योंकि वहाँ की जो सत्ता है वो जनता की सेवक नहीं है, बल्कि वो जनता पर अत्याचार करने वाली है। वो लोकतंत्र पर खतरा है, वो लोकतंत्र को दबाने के लिए, मीडिया को दबाने के लिए काम कर रही है। लगातार वो अर्णब गोस्वामी, कंगना रनावत, बाकी जो सरकार की आलोचना कर रहे हैं उनको टारगेट कर रहे हैं, उनको किसी न किसी तरीके से परेशान किया जा रहा है। अब इस सबको लेकर जब जनता आवाज़ उठा रही है, जब जनता सवाल पूछ रही है, तो सरकार की उदासीनता देखने को मिल रही है, वो इस पर जवाब नहीं दे रहे हैं। जब Uddhav Thackeray से सवाल किया जाता है, मुख्यमंत्री से जब ये सवाल पूछा जाता है कि काम क्यों नहीं है, तो मुख्यमंत्री इस बारे में वो हमेशा कहते हैं कि इस पर काम चालू है, लेकिन कोई फैसला नहीं होता है। ये Raj Thackeray ने भी यही बात पत्रकारों को बताई और उन्होंने बताया है कि सरकार और राज्यपाल के बीच अधिक दोस्ती होने के कारण इस मामले का निराकरण कितना होगा ये मुझे पता नहीं है। ये उन्होंने कटाक्ष किया है क्योंकि राज्यपाल और सरकार के बीच में अनबन है, वो उनकी आपस में नहीं बन रही है, क्योंकि Maharashtra में जो अव्यवस्थाएं हैं उसको लेकर राज्यपाल ने भी सवाल खड़े किए थे। मंदिरों को खोलने के लिए आवाज़ राज्यपाल ने उठाई थी, जिसके बाद सरकार ने इस पर किस तरीके से टिप्पणी की थी और जो कुछ भी Uddhav Thackeray ने या फिर संजय राउत ने या उनके मंत्रियों ने जो कुछ भी कहा, वो दिखाई दे रहा है कि ये संविधान और लोकतंत्र में विश्वास नहीं करते हैं। इसी के साथ अगर हम बात करें तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं Maharashtra सरकार में जिस पर हम ये कह सकते हैं कि Uddhav Thackeray फैसला लेने में सक्षम नहीं हैं और वो फैसला निर्णय नहीं ले पा रहे हैं जो Raj Thackeray ने कहा। क्योंकि अगर हम देखें तो कंगना रनावत और अर्णब गोस्वामी, जिन्होंने Congress पर कटाक्ष किया था, Maharashtra सरकार पर कटाक्ष किया था, जिन्होंने Uddhav Thackeray पर कटाक्ष किया, कई बार उन्होंने सवाल भी पूछे, लेकिन उन पर जो जनता है वो सवाल पूछेगी और वो इस बात को लेकर सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचेगी कि उनके साथ न्याय नहीं हो रहा है, सरकार अच्छे से काम नहीं कर रही है, जनता ने उनको एक पद पर बिठाया है और जनता का पैसा का वो गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, उसका दुरुपयोग किया जा रहा है। ये सवाल जनता पूछ सकती है, लेकिन उन पर किस तरीके से कार्रवाई की जाती है और सरकार इसकी जिम्मेदारी भी नहीं लेती है। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे जो नितिन राउत, जो Congress के नेता हैं और ऊर्जा मंत्री हैं, जिन्होंने बहुत बड़ा बयान भी दिया था पावर ग्रिड को लेकर, फेल होने का जो खतरा था उसको लेकर किस तरीके से, तब से वो चर्चा में हैं और सभी उनको जानते हैं कि कितनी नॉलेज उनके पास है। लेकिन जिस तरीके से उन्होंने दस हज़ार करोड़ रुपए केंद्र सरकार से मांगे हैं, अब हम आपको बता रहे हैं कि कहां-कहां पर सरकार ने पैसे खर्च किए हैं, जनता का पैसा कहां खर्च किया गया है और जो बिजली कंपनियां हैं वो किस तरीके से जनता से ही लूट कर रही हैं और उस, उस पर सरकार खामोश क्यों है, इस पर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम अगर बात करें तो कंगना से अदालती लड़ाई में बयासी लाख रुपए खर्च कर चुकी है बीएमसी और ये जनता का पैसा है और इस तरीके से कंगना रनावत के खिलाफ लड़ाई में इतना पैसा खर्च किया गया है, बयासी लाख। इसी के साथ अगर हम बात कर रहे हैं अर्णब गोस्वामी के खिलाफ हर सुनवाई के लिए कपिल सिब्बल को 10 लाख रुपए उद्धव सरकार देगी और ये जनता का पैसा है जो सरकार दे रही है। आप समझ सकते हैं कि जनता का पैसा कहाँ खर्च किया जा रहा है। मेट्रो प्रोजेक्ट जो आरे में पेड़ कट चुके हैं उसके बाद भी शिफ्ट कर दिया गया, उसका जो खर्च आएगा, जो एडिशनल खर्च आएगा, उसकी अगर हम बात करें तो वो 4000 करोड़ से ज़्यादा है। लेकिन इस पर भ्रष्टाचार करने के लिए इसमें और जनता का पैसा जो पानी की तरह बहाया जा रहा है, सरकार जनता का पैसा सही जगह पर नहीं लगा रही है। किस तरीके से एक तरफ पैसे का दुरुपयोग हो रहा है, दूसरी तरफ केंद्र सरकार से पैसा मांगा जा रहा है, तो ये जनता देख रही है। और वहीं पर बिजली कंपनियों को लेकर आखिर सरकार आंख बंद करके क्यों बैठी हुई है, ये बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन हम यहाँ पर आपको बताते हैं कि आखिर ऐसा क्यों हुआ है। आप सभी को याद होगा, हमने ही आपको ये खबर दी थी कि लॉकडाउन के दौरान बिजली कंपनियों ने मंत्रियों को बिजली का बिल नहीं भेजा है। ये सत्रह बंगलों की जो जानकारी थी हमने आपके साथ साझा की थी, आ, पुराने एपिसोड में हमने आपको बताया था और साथ में ये भी बताया था कि कौन-कौन से मंत्री थे जिन्होंने बिजली का बिल का भुगतान नहीं किया है। पंद्रह बंगलों में से पांच मंत्रियों के बंगलों को पांच महीने से बिजली का बिल प्राप्त नहीं हुआ था। उनके नाम जो हैं वो हैं दादाजी भूसे, केसी पाडवी, अमित देशमुख, हसन मुशर्रिफ और संजय राठौर। जबकि पिछले चार महीनों से डॉक्टर जितेंद्र आव्हाड, आदित्य ठाकरे, धनंजय मुंडे, विजय वडेट्टीवार, उदय सामंत, वर्षा गायकवाड़, गुलाबराव पाटिल, संदीप भुमरे, अनिल परब, साहेब पाटिल, इनके सरकारी बंगलों का बिजली का बिल नहीं आया है। और ये जो सत्रह बंगलों की जानकारी हमने आपसे साझा की थी जिसमें पाँच महीने के बिजली के बिल नहीं दिए गए थे, उसमें आदित्य ठाकरे का भी नाम था। अब ये जो बड़ा खुलासा हुआ था उसके बाद हमने आपको बताया था कि किस तरीके से Maharashtra में भ्रष्टाचार है वो चरम सीमा पर है। सरकार आंख बंद करके बैठी हुई है क्योंकि उनके मंत्रियों को लाभ मिल रहा है और उनसे बिजली कंपनियां बिजली का बिल भी नहीं ले रही हैं। दूसरी तरफ जो जनता है उसको पाँच हज़ार के बदले पच्चीस हज़ार बिजली का बिल दिया जा रहा है। इसी के साथ बहुत सारे ऐसे सेलिब्रिटीज़ भी हैं, दिव्या दत्ता जैसे और तमाम लोग जिनके बिजली का बिल आया था, जिसके बाद उन्होंने सोशल मीडिया पर साझा किया था। जबकि आम जनता की अगर हम बात करें तो आम जनता इसको लेकर सवाल खड़े कर रही है और वो इस पर सरकार से जवाब मांग रही है, लेकिन सरकार इस पर खामोश है।
क्योंकि इस भ्रष्टाचार में सरकार शामिल है। सरकार का जो मेन मकसद है वो कंगना और अर्णब गोस्वामी को हराना, और Maharashtra में जो भ्रष्टाचार हो रहा है उसमें साफ अगर दिखा देखें तो Congress का हाथ है। Congress बड़े-बड़े घोटाले में रही है और Maharashtra में उसकी सत्ता चल रही है। रिमोट कंट्रोल शरद पवार और Sonia Gandhi के हाथ में है और इसीलिए इतना बड़ा भ्रष्टाचार हो रहा है। अब Raj Thackeray भी राज्यपाल से इसी बात को लेकर मिलने पहुंचे थे। अब ये देखना होगा कि राज्यपाल इस पर क्या एक्शन लेते हैं और राष्ट्रपति शासन लागू करने की मांग तो की ही जा रही है, परमबीर सिंह को लेकर भी और Uddhav Thackeray को भी लेकर। तो इस पूरे मामले में आप भी अपनी राय दे सकते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें ताकि हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।